Welcome to Upssscclasses and subscribe my YouTube channel.
Hello दोस्तों, welcome to Upssscclasses. आज मैं कृषि विज्ञान से बहुत ही महत्वपूर्ण Top-20 प्रश्न लेकर आया हूं। ये आपका मॉक Test-2 है। टेस्ट फर्स्ट में जो है कुछ लोग हमारे साथ सम्मिलित हुए थे जिन्होंने बहुत अच्छा किया था। मॉक Test-2 देखते हैं कितने लोग इसमें सम्मिलित होते हैं और कितने क्वेश्चन का जवाब दे पाते हैं। हम आपको हर क्वेश्चन पढ़ेंगे जिसमें चार ऑप्शन हैं। पाँच से सात सेकंड तक हम आपको टाइम देंगे सोचने के लिए, आपको उन्हीं सेकंड के बीच में आंसर देना है। ये Top-20 क्वेश्चन है। अगर आप पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह प्रश्न तक जवाब दे सकते हैं तो आप पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, और अगर आप पंद्रह नहीं दे सकते तो लगता है लगेगा कि आप जो है सिर्फ टाइम पास कर रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग बिल्कुल लगन से लग जाइए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि बहुत टाइम नहीं बचा है। परीक्षा जब आता है तो फिर कुछ दिमाग काम नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि कपास के रेशे किससे प्राप्त होते हैं? ऑप्शन पढ़ देता हूं। ए है बीज, बी है तने, सी है पत्ता, डी है मूल। पांच सेकंड का टाइम है, आप लोग बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। चलिए टाइम ओवर हो गया। इसका राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर बी है दोस्तों, कि कपास के रेशे जो है तने से प्राप्त होते हैं। चलिए प्रश्न नंबर टू है कि उत्तर प्रदेश निम्न में से कौन सी फसल का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है? कई बार ये क्वेश्चन मैं डाल चुका हूं अपने वीडियो में, आप लोग अगर देखे होंगे तो जवाब आप लोगों को पता हो जाएगा तुरंत। चलिए पांच सेकंड का टाइम है, आप लोग बताइए। टाइम ओवर हो गया दोस्तों। तो ये ऑप्शन नंबर सी है चावल। क्यों नहीं है? क्योंकि प्रथम स्थान किसका है दोस्तों? पश्चिम बंगाल जो है चावल के उत्पादन में प्रथम स्थान है, इसलिए उत्तर प्रदेश नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। प्रश्न नंबर थ्री है कि निम्न में से कौन सी फसल खरीफ की नहीं है? ऑप्शन ए है मक्का, बी है मूंगफली, सी है कपास, डी है सरसों। इसका राइट आंसर क्या होगा? चलिए राइट आंसर बता देते हैं, ऑप्शन नंबर डी दोस्तों। सरसों जो है खरीफ की फसल नहीं है, सरसों रबी की फसल है।
प्रश्न नंबर चार है दोस्तों कि वानस्पतिक रूप से केला का फल एक है, डैश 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 है, क्या है? ऑप्शन ए है बेरी फल, बी है पोम फल, सी है नट फल, डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए पाँच सेकंड का टाइम है, आप लोग बताइए। ये भी प्रश्न मैं अपने वीडियो में अपलोड किया हूँ। तो इसका right answer option number A है दोस्तों, बेरी फल होता है। प्रश्न नंबर पाँच है दोस्तों कि कैल्शियम कार्बाइड रसायन निम्न में से कौन सी गैस निकालता है? ए है बेंजीन, बी मीथेन, सी है एसिटिलीन, डी है इथाइलिन। पाँच सेकंड का टाइम है। चलिए टाइम खत्म हुआ, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी एसिटिलीन। प्रश्न नंबर छह है दोस्तों कि भारत में प्रति हेक्टेयर किस फल का उत्पादन सबसे अधिक होता है? बहुत ही सरल और बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बताइए क्या होगा आंसर। चलिए हम बता देते हैं, ऑप्शन नंबर सी है आम। प्रति हेक्टेयर जो है फसल का उत्पादन सबसे अधिक होता है आम का भारत में। प्रश्न नंबर सात बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि पनामा मिलान, पनामा मलानी नामक बीमारी किस फल को हानि पहुंचाती है? ए है आंवला, बी है केला, सी है अनार, डी है सेब। इसका right answer time over, option number B बिल्कुल राइट है, केला का है। प्रश्न नंबर आठ है दोस्तों कि भारत से निर्यात की जाने वाली आम की अच्छी किस्म कौन सी है? ऑप्शन ए है चौसा, बी दशहरी, सी लंगड़ा, D Alphonso. Right answer option number D Alphonso. प्रश्न नंबर नौ है दोस्तों कि सिंगाटोका किस फल के वृक्ष से संबंधित है? ऑप्शन ए है अमरूद, बी है अंगूर, सी है केला, डी है जामुन। Right answer option number C केला। सिंगाटोका जो है केला फल से संबंधित है। प्रश्न नंबर दस बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कल्याण सोना किसकी किस्म है? चलिए ऑप्शन नहीं पढ़ूँगा, आप लोग आंसर बताइए। पांच सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास। कल्याण सोना दोस्तों डी गेहूं की जो है किस्म है।
प्रश्न नंबर ग्यारह बहुत ही महत्वपूर्ण है, निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है, सही नहीं है? ए है अरहर करनाल बंट, बी मूंगफली टिक्का रोग, सी ज्वार कंदुआ रोग, डी धान खैरा रोग। ऑप्शन नंबर बी भी राइट है, सी भी राइट है और डी भी राइट है। ऑप्शन नंबर ए राइट नहीं है। क्यों नहीं रो दोस्तों? क्योंकि अरहर में करनाल बंट रोग नहीं बल्कि उकठा रोग लगता है। करनाल बंट किसका रोग, किसका रोग है, किस फसल का? करनाल बंट दोस्तों गेहूं की फसल में लगता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। प्रश्न नंबर बारह है कि राज्य को कितने कृषि जलवायु क्षेत्र में बांटा जा सकता है? इसका राइट आंसर, पांच सेकंड का टाइम है आप लोगों के पास, चार दो पांच छह। Right option option number C है दोस्तों, पांच। प्रश्न नंबर तेरह है, सबसे ज्यादा बसा किसके दूध में पाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। ए बकरी, बी भैंस, सी भेड़ और डी गाय। राइट आंसर क्या होगा मित्रों? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी भैंस। भैंस में सबसे ज्यादा बसा पाया जाता है, साढ़े आठ से नौ प्रतिशत तक बसा जो है भैंस में मिलता है। प्रश्न नंबर चौदह है दोस्तों, एंटोमोलॉजी का संबंध किससे है? ऑप्शन ए है फलों के अध्ययन से, बी है रेशम कीट से, सी है कीट विज्ञान से, डी है नदियों के अध्ययन से। एंटोमोलॉजी का संबंध ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है दोस्तों, कीट विज्ञान से संबंधित है। प्रश्न नंबर पंद्रह है कि निम्न में से कौन सा विटामिन फलों में नहीं पाया जाता है? बहुत ही आसान सवाल है। A B, B D, C K, D B one. Option number B बिल्कुल राइट है। विटामिन डी दोस्तों किसी भी फल में नहीं पाया जाता, बल्कि कहां पाया जाता है? सूर्य की प्रकाश में। सूर्य की प्रकाश से ही दोस्तों विटामिन डी प्राप्त होता है। प्रश्न नंबर सोलह है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है कि निम्न में से कौन सा कथन असत्य है। कथन देख लीजिए। ए है पपीता में पीलेपन का कारण कैरिका पिगमेंट है। बी है आंवलेपन में कसैलेपन के कारण टैनिन है। सी है बादाम में कड़वाहट का कारण इमाइलेडिन है। डी है मिर्च में तीखापन का कारण कैरोटीन है। कौन सा गलत है, असत्य है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट है कि मिर्च में तीखेपन का कारण जो है कैरोटीन नहीं है, बल्कि कौन सा है?
कैप्सेसिन। कैप्सेसिन के कारण जो है मिर्च में तीखापन होता है, ना कि कैरोटीन के कारण। ओके, प्रश्न नंबर सत्रह है दोस्तों कि विश्व में सबसे बड़ा सब्जियों का उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? कई बार बता चुका हूं। क्या कौन सा ऑप्शन बिल्कुल राइट है दोस्तों? चलिए मैं बता देता हूं, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है, चीन है जो है विश्व का सबसे बड़ा सब्जियों का उत्पादन करने वाला देश। प्रश्न नंबर अट्ठारह है कि भारत में रेशम उत्पादन के मामले में कौन सा कथन सत्य नहीं है? चलिए पढ़ देता हूं। ए है विश्व का कुल 18 प्रतिशत रेशम भारत में पैदा होता है। बी है भारत विश्व में दूसरा सबसे बड़ा रेशम उत्पादक देश है। सी है रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहा जाता है। डी है भारत के कुल कपड़ा निर्यात में रेशमी वस्त्रों का योगदान 30 परसेंट है। तो कौन सा प्रश्न असत्य है, कथन असत्य है? तो ऑप्शन नंबर डी है दोस्तों कि कथन असत्य है, क्योंकि भारत का कुल कपड़ा निर्यात में रेशम का योगदान 30 परसेंट नहीं दोस्तों, सिर्फ 3 परसेंट है। ओके, क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं प्रश्न नंबर 19 कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए है फल सब्जियों और मसालों के उत्पादन को बागवानी कहा जाता है। बी है भारत विश्व में फलों का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है। सी है भारत दुनिया में सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक है। डी है उत्तर प्रदेश भारत में गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है। कौन सा कथन सही नहीं है? राइट आंसर कौन सा ऑप्शन होगा दोस्तों? मित्रों बताइए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अभी पहले मैं ऊपर प्रश्न एक बताया हूं कि भारत दुनिया में सब्जियों का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं है, बल्कि कौन सा देश है? चीन। चलिए लास्ट प्रश्न देखते हैं इस वीडियो का। प्रश्न नंबर ट्वेंटी है दोस्तों, राज्य में अफीम क्षेत्र है। ए है रतलाम मंदसौर, बी है नीमच मंदसौर, सी है रतलाम नीमच, डी है सभी। राइट आंसर, इसका राइट आंसर है option number B, Neemuch Mandsaur में अफीम क्षेत्र है दोस्तों। तो ये रहे दोस्तों top twenty most important question. दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमसे जुड़ जाइएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नया जानकारी भरा वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।